नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज शुक्ला आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। भाई हम आज देखने वाले हैं daily current affairs में 25 फेब के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs थे उन पे बात करेंगे। तो रेडी हो? चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं भैया। भाई हमारा पहला है जो हमें पता होना चाहिए। देखिए विजय सांपला जी ये बीच में बैठे हुए हैं, ये कौन है भाई? अब ये चेयरमैन बन गए हैं, अध्यक्ष बना दिए गए हैं एक आयोग के, जिस आयोग का नाम है national commission for scheduled caste, यानी कि एनसीएससी, ठीक है, इस तरह से कहते हैं। आप देखोगे कि हमारे पास कई तरह के आयोग होते हैं, कमीशन मतलब कि आयोग हो गया, निकाय हो गया, जैसे कि नीति आयोग भी है एक आयोग अपने पास, इस तरह से अपने पास एनसीएससी भी एक आयोग है। लेकिन दोनों में फर्क क्या है? नीति आयोग कोई संवैधानिक आयोग नहीं है, मतलब आप इसे संविधान में किसी आर्टिकल में नहीं पाओगे। क्लियर होगी बात? तो जिसका संविधान में उल्लेख नहीं होता है उसे हम असंवैधानिक निकाय कहते हैं, लेकिन जिसका उल्लेख होता है उसे हम संवैधानिक निकाय कहते हैं। तो जो ये एनसीएससी आप देख रहे हो ये एक संवैधानिक निकाय है, और अगर ये संवैधानिक निकाय है तो मतलब संविधान में दर्ज होनी चाहिए। तो संविधान में किस आर्टिकल में आती है? आर्टिकल नंबर 338 है ना, 338 में जब आप झांकोगे तो वहां पर आपको एनसीएससी मिलेगा। आपको ये दिख गया होगा एनसीएससी में ये एससी लिखा हुआ है, ये आयोग है शेड्यूल्ड कास्ट के लिए। तो जैसे कि, और सिर्फ शेड्यूल्ड कास्ट इसमें नहीं आते दोस्तों, इसमें आते हैं आपके एंग्लो इंडियन भी, ये बात आपको समझ में आती है, ठीक है। तो एंग्लो इंडियन भी इसमें आते हैं। तो एंग्लो इंडियन और जो शेड्यूल कास्ट वाली जो कैटेगरी है, इनमें शोषण ना होने पाए, है ना, उनका शोषण से उनको बचाने के लिए इस आयोग को बनाया गया है, जिसका नाम है एनसीएससी, आर्टिकल नंबर 338। और इसके अभी जो चेयरमैन बनाए गए हैं विजय सांपला जी बनाए गए हैं। विजय सांपला जी के बारे में आपको थोड़ा सा बहुत और जानना है तो वो ये है कि भाई 2014 से 19 तक के ये पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, राज्य मंत्री हैं, पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री जो स्टेट मिनिस्टर होते हैं, और वो भी किस विभाग के थे? सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता के। क्लियर होगी बात आपको? अभी इनसे पहले कौन चेयरमैन थे? तो इनसे पहले चेयरमैन थे शंकर कठेरिया जी, इनकी जगह पर अब आए हैं हमारे विजय सांपला जी। क्लियर होगी बात? और संविधान के किस आर्टिकल में दर्ज है ये? आर्टिकल नंबर 338। क्या काम करता है? जो शेड्यूल्ड कास्ट है और जो एंग्लो इंडियन है उन पर कोई शोषण ना करने पाए, इस बात का ध्यान रखने के लिए ही आयोग बनाया गया है, ठीक है। तो बढ़िया, विजय सांपला जी को आपने देख लिया। भाई अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है दोस्तों पीएलआई के बारे में आपको बताऊंगा थोड़ा सा मैं। पीएलआई क्या होता है? Production linked incentive scheme. देखो प्रोडक्शन तो आपको पता है, मैन्युफैक्चरिंग करना होता है, फिर आपको लिंक भी पता है, जोड़ना होता है, और फिर इंसेंटिव क्या होता है? इंसेंटिव मतलब ये होता है कि मैं आपकी कुछ सहायता कर रहा हूं। जैसे मान लो आपका कुछ खर्चा आया, आपने प्रोडक्शन किया, आप कुछ बेच रहे हो, तो मैं आपको कुछ आ, आ, कुछ ना कुछ आपको फाइनेंशियली मदद करूंगा, वित्तीय रूप से आपकी सहायता करूंगा, ये इंसेंटिव होती है। तो ये वित्तीय रूप से सहायता कौन कर रहा है और किसकी कर रहा है, अब आपको ये समझना होता है। देखिए बहुत ध्यान सुनिए, आपने देखा कि कोरोना काल में हम बहुत सारे निर्भर रहते हैं, और कोरोना काल में ही निर्भर क्यों थे? कोरोना काल में हमें ये मालूम चला कि हम चाइना पे कितना डिपेंड रहते हैं। आपने देखा कि हमारी जो भी हाइड्रोक्लोरोक्विन जैसी जो मलेरिया की बड़ी बड़ी दवा थी जो हमने कोरोना के लिए इस्तेमाल की थी, उसके जो इंग्रेडिएंट है, यानी हाइड्रोक्लोरोक्विन जिस इंग्रेडिएंट से बनती है वो दवा, जिन छोटे छोटे पार्टिकल, ये जो भी चीजें उसमें केमिकल जो मिलता है, वो सारे केमिकल हम आयात करवाते थे।
समझ रहे हैं आप? हम सारे आयात करवाते थे किससे? चाइना से, और फिर उनको मिला करके बनता था, या हम पूरी की पूरी हाइड्रोक्लोरोक्विन लेते थे। आप समझ पा रहे हैं? इसीलिए हमारे यहाँ पे ज़्यादा जो है दवाइयाँ बहुत महंगी होती हैं। अब ये चीज़ ये दिखा रहा है कि हमारी जो इंडिया है वो किस तरह से निर्भर है, आयात वाली मशीनरी है हम, है ना। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आई थी, ब्लूमबर्ग ने एक रिपोर्ट निकाला, उसने बोला कि जो इंडिया है वो एक आयात वाली चीज़ों पर निर्भर ज़्यादा होता है। तो हमारी जो सरकार है वो ये चाहती है कि हम जो है थोड़े से डिपेंडेंट बने, यानी हम ऐसा ना हो कि कोई दवाई हमें लेनी है तो हम खरीद ही रहे, क्यों ना हम उन दवाइयों को अंदर ही अपने बनाना शुरू कर दें। तो उसी को ध्यान में रखते हुए, और ध्यान सुनिए, सिर्फ दवाई नहीं, दवाई यहां पर जब मैं बोलूंगा तो फार्मास्यूटिकल वर्ड से वो आएगा, है ना। तो पीएलआई में बहुत सारी चीजों को जोड़ा जा रहा है। तो अभी IT sector जोड़ दिया, उसमें IT sector भी जोड़ा गया जो कि आप अभी देख रहे हो, यानी IT के हार्डवेयर भी भैया हमारे इंडिया में बने, हम यही चाहते हैं। अब देखिए, अगर इसकी प्रोडक्शन लाइन यहां पर बनेगी तो हम रोजगार भी जनरेट करेंगे, आप समझ पा रहे हैं, रोजगार जनरेट हो जाएंगे स्किल और अनस्किल्ड पर्सन को, तो इससे रोजगार भी मिलेगा। ये जो भारत है अपना आत्मनिर्भर भारत बनेगा, क्योंकि आपको मालूम है आत्मनिर्भर भारत का मतलब क्या है कि हम भाई जितना हो सके अपने पर निर्भर रहें, हम क्लोज्ड इकोनॉमी नहीं कर रहे हैं, हम बस इतना चाह रहे हैं कि हम भी प्रोडक्शन में ऐसे रहें कि मतलब जरूरत पड़ने पर ये नहीं कि भिखारी की तरह किसी के सामने बैठे हो, किसी के लिए मजबूर हो। समझ में आ रही बात, है ना। अब आप देखोगे कि ये सारी चीजों की क्यों जरूरत पड़ गई, क्योंकि देखो एक तो कोरोना हुआ चाइना की वजह से, एलएसी पे लड़ाई हुई चाइना की वजह से, आप सुन रहे हो ना सारी बातें। एलएसी क्या है? लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो लद्दाख में पड़ती है, कैसे झड़प हुई थी, काफी लंबे समय तक हुई था, कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे थे सारे के सारे, कोरोना भी उनके साथ बहुत कॉन्फ्लिक्ट, पूरी दुनिया का ही कॉन्फ्लिक्ट उनके साथ हुआ। तो हो क्या रहा है कि चाइना के साथ इतनी सारी मारामारी होने के बाद वहां पर जो बड़ी बड़ी कंपनियां थी जिनका प्रोडक्शन लाइन वहीं पर था, जैसे सैमसंग है, फ्लेक्स है, फॉक्सकॉन है। फॉक्सकॉन वो कंपनी है जो कि एप्पल को अपने प्रोडक्ट बना बना करके एप्पल को देती है, फिर एप्पल उन्हें असेंबल करता है। समझ पा रहे हैं आप सभी ये बात। तो ये वहां से निकलना चाह रही है, निकल भी रही है, क्योंकि अब चाइना जो है थोड़ा सा वैसा होता चला जा रहा है ना, मतलब सुटेबल नहीं लग रहा उन्हें बिजनेस के लिए, प्रोडक्शन के लिए, तो वो बाहर निकल रही है, तो हमें उन्हें अट्रैक्ट करना है। इसीलिए हमने ये स्कीम निकाल दी भैया पीएलआई, कि आप यहाँ पे प्रोडक्शन करिए। तो हम सिर्फ किसी को बुला नहीं रहे हैं, ये मत सोचिएगा कि सिर्फ ये जो बाहर वाली कंपनियां उन्हीं के लिए, ये यहां पर भी जो कंपनियां हैं वो चाहे IT की किसी भी, चाहे वो लैपटॉप की देखो पूरी पिक्चर बनी हुई है, लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो या मोबाइल हो, आप यहीं पे उसे बनाओ, आप दवाइयां लो उसे यहीं पे बनाओ। तो आप ध्यान से देखना, जब भी मेन चीज है पीएलआई, जब भी सरकार को इसमें कोई भी प्रोडक्ट को जोड़ना होगा ना, तो ये बोलेंगे कि पीएलआई के साथ इसका जो है स्कीम को हमने एग्रीमेंट कर दिया है, अप्रूव कर दिया है। तो देखो अभी कैसे लिखा हुआ है, कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया पीएलआई में किस स्कीम, किसको, IT hardware को। मतलब अब IT hardware भी यहां पर बनना शुरू हो जाएगा। तो हम बड़ी बड़ी कंपनियों को भी बुला रहे हैं, अपने को भी बुला रहे हैं, तो इससे प्रोडक्शन यही होगा, जनरेट होगा, सब कुछ क्लियर हो रही बात, बहुत बढ़िया। तो यही मैं बता रहा था। आप देखो चाइना से इतना कॉन्फ्लिक्ट हुआ, सब हुआ है ना, कितनी सारी बातें हुई, लेकिन आपको पता है अभी अभी ये देखिए जरा 25 फरवरी की एक न्यूज यहाँ पे कि चाइना जो है भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार बन गया। आप सोच रहे हो व्यापार भागीदार, वो भी शीर्ष टॉप पर, सबसे ज्यादा व्यापार हमने चाइना के साथ किया। और अमेरिका आप ध्यान से देखो वो दूसरे नंबर पर आता है।
अमेरिका का दूसरा स्थान। इतना कॉन्फ्लिक्ट होने के बाद भी चाइना से हमारा सबसे टॉप पार्टनर निकला वो बिजनेस में, इतना बिजनेस है, तो इसे हमें खत्म करना है, इसीलिए पीएलआई लेकर के आए हैं। और जितना हो सकेगा कि जिस जिस चीज पर हम चाइना पर निर्भर है वो सारी चीजें हम अपने यहाँ पर बनाना शुरू करेंगे, ये हम कोशिश कर रहे हैं, इसलिए पीएलआई में हर चीज जुड़ती चली जाएगी। क्लियर हो रही है बात? ये देखो सेवन बिलियन डॉलर का हुआ था, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी बातें तो खैर हैं, आपको मैंने बताई दी। और ये देखिए अभी एक और अप्रूवल हुआ कि कैबिनेट ने फार्मास्यूटिकल के लिए भी पीएलआई योजना को मंजूरी दे दी है। आइए थोड़ी देर पहले कह रहा था मैं आपसे, पीएलआई में IT hardware को जोड़ा गया, फार्मास्यूटिकल को जोड़ा गया, ऐसी बहुत सारी चीजें जोड़ी गई हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे देख लो यहाँ पर, और ये सब तो फिर वो आंकड़े हैं कि क्या कितना होगा, है ना। इंसेंटिव का मतलब ये है कि जितना भी ये लोग बना करके बेचेंगे तो उसमें 6% या 5% जो भी होगा, 2 से 4% या 6% के बीच में सरकार इनको पे भी करेगी, मदद करेगी, ठीक है। अब ये मत सोचना कि सरकार पे करेगी तो उनका खाली हो जाएगा, वो सब लगा रहे हैं उसमें पूरा का पूरा, आपको मालूम है जीएसटी वगैरह लगा हुआ, तो उनका टैक्स इतना आ जाएगा कि उसी में थोड़ी सी मदद कर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है उनके लिए, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा सरकार घाटे में चली आई। भाई अगला है ICOLD, LD मतलब लार्ज डैम्स। तो जो हमारे बड़े-बड़े डैम हैं, जो हमारी डैम आपको मालूम है ना, नदी को, नदी के, नदी के पास बना दिया जाता है, ऐसे ही जो रिवर बेसिन्स हैं, तो उनको हमें सुरक्षित रखना है प्लस बिजली भी बनाना है, दोनों चीजें करनी है। तो लार्ज डैम को सुरक्षित रखना है, बिजली बनाना है, सब कुछ करना है, और छोटे-छोटे जो बेसिन है उनको भी सुरक्षित करना है। तो उसके लिए हुआ है सिंपोजियम। अब सिंपोजियम का मतलब क्या होता है? सेमिनार, है ना, संगोष्ठी कहते हैं इसे। और ये है हमारे जल शक्ति मंत्री, आप देख रहे होंगे बीच में, तो इनॉग्रेट कर रहे हैं भैया एलडी को, आईसीओएलडी को, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, उसका इनॉग्रेशन हुआ है, मालूम है ना, डैम और रिवर बेसिन के लिए। क्लियर है दोस्तों? अब इसे यहाँ पे देख लो, जल शक्ति मंत्री हमारे कौन है भैया, याद रहना चाहिए आपको, गजेंद्र सिंह शेखावत जी हैं। और आईसीओएलडी का मतलब क्या होता है, इंटर, आईसी का मतलब इंटरनेशनल कमीशन, ये फिर से आयोग है, ये निकाय है ऑन लार्ज डैम्स। क्लियर होगी बात, है ना। सिंपोजियम बता दिया था, सेमिनार है, तो उस पर सेमिनार है बस भाई लार्ज डैम और उसके लिए थीम याद रखिए आप, वही वाली थीम भी है, sustainable development of dams and river basins. Clear है दोस्तों? अब कौन कौन ने शुरू किया आपको और जानना हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑर्गेनाइज तो इन्होंने किया, पार्टनर में साथ साथ है सेंट्रल वाटर कमीशन भी है, और dam rehabilitation improvement project DRIP भी है साथ में, और नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट एनएचपी भी है साथ में। तो इन तीन लोग मिलकर के इस काम को कर रहे हैं, इनॉग्रेशन हुआ है। समझ गए आप, डैम को सुरक्षित रखो, बेसिन बनाओ, दुनियादारी, ठीक है। 300 लोगों ने इसमें भाग लिया, वो सब में जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ याद रखना है कि हमारे जल शक्ति मंत्री जो है गजेंद्र सिंह शेखावत हैं, और ये काम हम कर रहे हैं लार्ज डैम्स को बचाने के लिए। तो आप पूछ सकते हैं कि आईसीओएलडी में हम किसको बचाने की बात कर रहे हैं या किस पर काम कर रहे हैं, किसके सस्टेनेबल की उस पर लगे हुए हैं, तो large dams, river basin. Clear है दोस्तों? अगला ओलंपिक खेल जो है 2032 का कहां होने वाला है, सीधा सपाट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। ब्रिस्बेन को चुना गया है। ब्रिस्बेन कहां पे आता है? ऑस्ट्रेलिया में आता है। ऑस्ट्रेलिया में ही आपको मालूम है क्वींसलैंड आता है, और क्वींसलैंड में ही हुआ था कॉमनवेल्थ गेम 2018 का, आप सभी को पता है। तो ये देखिए 2018 का जो राष्ट्रमंडल खेल है, सॉरी राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ गेम जो है वो क्वींसलैंड में हुआ था ऑस्ट्रेलिया के। अभी ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन को चुना गया है ओलंपिक खेलों के लिए 2032 के, ये आपको ध्यान रखना है, बस इतना ही ध्यान रखना है आपको, क्लियर है। ब्रिस्बेन को क्यों चुना भाई, उनका जो प्लान है ना काफी मास्टर प्लान है, मतलब प्लान बहुत अच्छे से करते हैं पब्लिक के लिए, सबके लिए अच्छी अच्छी सिस्टम रखते हैं, इस वजह से इनका चुनाव हुआ है। प्रमुख कार्यक्रमों में आयोजन का अनुभव उन्हें बहुत ज्यादा है, है ना, वो अनुकूल मौसम के बारे में अच्छे से स्टडी करते हैं, सब करते हैं, शायद इसीलिए उनको चुना गया है। तो आपको याद रखना है ब्रिस्बेन में होने वाला अगला ओलंपिक, ठीक, 2032 का ऑस्ट्रेलिया में। भाई कर्नाटक बहुत जगह से फेमस ही है, आप सबने देख ही लिया है। अब कर्नाटक में ये रहा, देखिए एक और चीज हुई है, ये फूल देख रहे हो आप सबके सब, है ना, फूल को वहां पे प्रोसेस किया जाएगा। अब सवाल ये कि कौन से तरह के फूल को प्रोसेस किया जाएगा। देखिए होता क्या है, जब किसान बागबानी करता है, किसान ही बागबानी करेगा तो बहुत सारे फूल उगा लेता है, इतने फूल उगा लेता है, मार्केट में फूल ही फूल होते हैं तो बहुत सारे फूल तो बिक जाते हैं, लेकिन कुछ फूल तो बच जाते हैं। अब जो फूल बच गए हैं तो भाई इसको उगाने में तो उसकी लागत तो लगी थी, अब कोई भले ना खरीदे, और मान लो आज नहीं खरीदेगा, दो तीन दिन रुकेगा तो भी तो फूल खराब हुआ सड़ जा रहा है, तो उन बंदों को, उन किसानों को नुकसान बहुत हो जाता है। कईयों को तो बिल्कुल बिकता नहीं, पूरा फूल उनका सड़ गया है, भाई एक बार उग गया तो उसको आप संचित थोड़ी ना करके रख सकते हो, सड़ ही जाएगा, तो बेकार होता था। तो उनको नुकसान भी है, फूल भी उगा रहे हैं, टाइम भी दे रहे हैं और नुकसान भी हो रहा है, और कोई खरीद भी नहीं रहा है, और क्या कर रहे हैं। तो अब इस सड़े हुए फूल का, जो फूल सड़ गया है, उससे भैया ये क्या करने वाले हैं कर्नाटक में, एक food sorry flower processing centre बनाने वाले हैं। मतलब सड़े हुए फ्लावर को प्रोसेस किया जाएगा और उस सड़े हुए फ्लावर से कुछ अच्छे अच्छे प्रोडक्ट बनाने की कोशिश की जाएगी, ठीक है, कुछ अच्छे अच्छे प्रोडक्ट बनाएंगे अपन। अब कैसे कैसे प्रोडक्ट बनाएंगे तो आपको वो भी देखो, मैं बता देता हूं आपको। एक बनेगा नेचुरल डाई, वो जो कलर वलर होता है, है ना, यानी कि प्राकृतिक रंग उसे कहते हैं। एक बनेगा फ्लोरल फ्लोरल पेपर्स, यानी फूलों से कागज बनाने वाला, तो वो जो सड़ा हुआ फूल है उससे फूल से कागज भी बना देंगे, तो लो भैया ले लो, तो सड़ा हुआ फूल था कागज बन गया, खरीदेंगे लोग, अब लोग यूज होगा सब कुछ, तो यूटिलाइज हो जाएगा वो सारा कुछ। ऐसे ही इंसेंस स्टिक्स, इंसेंस स्टिक्स का मतलब क्या होता है, अगरबत्ती कहते हैं। याद रखो इंग्लिश में इसे इंसेंस स्टिक्स को क्या कहते हैं, अगरबत्तियां। तो नहीं पता तो ये भी लिख लें, अगरबत्ती सबको पता है, इंसेंस स्टिक्स नहीं पता होता, तो आप लिख के रखना आपको उसको भाई। इसी के अलावा flower petal powder for cosmetic use, जो फ्लावर के पेटल होते हैं ना उसको थोड़ा सा निचोड़ उचोड़ करके जो भी है एक अच्छा सा कॉस्मेटिक बनाया जाता है, तो वो भी बना लेंगे सड़े हुए उससे। क्लियर होगी बात आपको। बाकी फूलों की कला और सिलिका स्टोर्ड फ्लावर ही बनाएंगे भाई, फ्लावर में सिलिका स्टोर्ड होता है वो भी देखेंगे। तो मतलब कुल मिलाकर के सड़ी हुई चीजों से, सड़े हुए फूलों से हम यूटिलाइज कर रहे हैं, दूसरे प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि जिन किसानों का नुकसान हुआ तो उनको अब फायदा शुरू हो जाएगा। क्लियर होगी बात, उनको भी वो फायदा मिल जाएगा। तो कर्नाटक में ये काम हुआ है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि कहां पर हुआ है, तो कर्नाटक में ये काम हुआ है, बस इतना ध्यान रखिए। चलिए अगले में देखते हैं भाई, आप ये देख रहे हो एरोप्लेन, यहाँ पे एरोप्लेन नहीं दिखा रहा हूं मैं आपको, दिखाना चाहता हूं एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ना। यूपी में अभी तक सिर्फ दो इंटरनेशनल एयरपोर्ट थे, एक लखनऊ में था, एक वाराणसी में था, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ जाती है।
अब यूपी में तीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट होंगे। तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपके सामने है यूपी के कुशीनगर एयरपोर्ट, ठीक है। अब ये तीसरा इंटर यूपी का सिर्फ बोल रहा हूं, सिर्फ उत्तर प्रदेश में अभी तक दो इंटरनेशनल एयरपोर्ट थे, अब तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो गया है कुशीनगर वाला। इससे पहले वाले कौन कौन से दो थे भैया? एक था आपका लखनऊ में, लखनऊ में जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका नाम है चौधरी चरण सिंह, और जो वाराणसी में है उसका नाम है लाल बहादुर शास्त्री। तो आपको ये याद रखना है, अगर यहां से हो गया तो जरूरी नहीं कि आपसे कुशीनगर वाला पूछे, आपसे पूछ लेंगे कि चंद, ये चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है, तो लखनऊ में। जब यूपी में तीन ही है तो तीन याद ही रखो, क्लियर हो रही बात, ठीक है। लखनऊ, वाराणसी और वो कुशीनगर वाला, क्लियर होगी बात, बहुत बढ़िया। ती, तीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट यूपी में हो गए। भाई इन बंदी का चेहरा देख लो आप, इनका नाम है अंजलि भारद्वाज, ठीक। भाई ये कौन है? इन्हें अभी अभी यूएस की, बिल्कुल ये नया नया स्थापित है, यूएस का एंटी करप्शन अवार्ड मिला है। ये टोटल बारह लोगों को मिला है, बारह लोगों का सिलेक्शन किया गया था, उनमें से एक भारत की अंजलि भारद्वाज का भी सिलेक्शन हुआ है। अब आपको नाम से समझ में आ रहा है कि इसमें लिखा है एंटी करप्शन, ठीक है, यानी कि करप्शन फ्री, यानी जो करप्शन नहीं करते तो उनको ढूंढ ढूंढ के निकाला है, तो भारत से इनको निकाला गया है, ठीक है। अंजलि भारद्वाज निकाला गया है, मतलब इन्हें चुना गया है इस अवार्ड के लिए, निकाला नहीं गया है, ठीक है दोस्तों। अब ये क्या है, क्या क्या करती है वो देख लीजिए थोड़ा सा। भैया देखिए अड़तालीस वर्ष की इनकी उम्र है, अड़तालीस, ठीक। और इनका ये संगठन आपको दिख रहा है सतर्क नागरिक संगठन, ये इनका संगठन है, ये इसकी फाउंडर है, ठीक है। अब ये जो आपने अभी अभी अवार्ड सुना, ये किस लिए दिया जाता है, यहां पर देख लीजिए, ये रिकॉग्नाइज करता है किसी भी एक व्यक्ति को, इंडिविजुअल को, जो कि वर्क करते हैं टायरलेसली, बिना थके, often in the face of adversity to defend transparency, ठीक है, यानी कि आप ट्रांसपेरेंसी को बचाए रखना चाहते हो कि भैया पारदर्शिता को बचाने में जो बहुत योगदान देते हैं, बिल्कुल अच्छा योगदान देते हैं, आलस नहीं करते कि बस नहीं भैया यहां पर पारदर्शिता होनी चाहिए, समझ गए ना, यानी ये करप्शन बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते उनमें से तो अंजलि भारद्वाज यही है, इसीलिए नाम ही देखो क्या लिखा है उनका संगठन का, कहां चला गया वो संगठन, ये रहा सतर्क नागरिक, सतर्क नागरिक संगठन, ये रहा। क्लियर हो गई बात। तो ऐसे लोगों को उन्होंने चुना, बारह को चुना और उनको चुन लिया भाई, लगा दिया, बारह लोग को मिला, उनमें से एक ये है। क्लियर हो गई बात, बहुत बढ़िया भाई। अगली चीज है भाई, देखिए जिस तरह से हमारी इंडियन नेवी, उस तरह से हमारी इंडियन कोस्ट गार्ड भी है, ठीक है, तटरक्षक है ये हमारे, तो इनके पास भी, जैसे उनके पास बहुत सारी चीजें चलती रहती है, शिवालिक है ना, और, और भी बहुत सारी चीजें चलती रहती है, नीलगिरी उनकी चलती है ना, जैसे शिप आप कमीशन करते हो कि भाई नेवी में ये शिप कमीशन हो गई, ये शिप कमीशन हो गई, तो ऐसे ही जो हमारी तटरक्षक, ये तट तटीय क्षेत्र वाले ये है, इंडियन कोस्ट गार्ड जो है, तटरक्षक जो है, इनके पास भी शिप कमीशन होती है। तो इनके में क्या चल रहा है, एक प्रोजेक्ट चल रहा है, है ना, प्रोजेक्ट एटीन, है ना, इंटरसेप्टर बोट्स है ये, देखो यहाँ पे एटीन मतलब अट्ठारह इंटरसेप्टर बोट्स लानी। इंटरसेप्टर बोट्स क्या करती हैं, जो भी हमारी इकोनॉमिक कॉरिडोर है या इकोनॉमिक जो भी चीजें हैं ना, उस पर नजर नजर ही रखती हैं, बस ध्यान देती है कि कोई नुकसान ना करे, ये ना करे, वो ना करे। क्लियर हो रही बात। तो इंटरसेप्टर बोट्स ये होती हैं। अभी इसका नंबर C four three forty four five three है। अब इनको टोटल इंटरसेप्टर बोट लानी है अठारह, अठारह की परियोजना चल रही है। अभी कितनी आ गई, ये कौन सी वाली है, ये सत्रहवीं है, बस एक और बची है और हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए था, ठीक है, नाम है सी फोर फाइव थ्री।
क्लियर हो रहा है दोस्तों? और अगर आपको देखना है भाई, अगर नाव है तो पानी तो ढकेलेगी, तैरने का क्या है, तो कभी डेंसिटी जो है 150 टन विस्थापन है ना, 150 टन विस्थापन, 150 टन पानी विस्थापित करेगी तब बहती है, तब चलती है, है ना, इतना उसकी कैपेसिटी है। समझ पा रहे हैं आप? ये पानी हटा करके तो तैर पाओगे उसमें, नहीं हटा पाएंगे तो डूब डूब जाएंगे। और इतनी स्पीड रहेगी 45 नॉट, जिसे हम कहते हैं 85 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। इसके क्या काम है भैया? जो आर्थिक क्षेत्र की निगरानी रखना है ना, जो भी हमारा आर्थिक क्षेत्र है उसकी निगरानी रखने का काम इनका होता है। क्लियर है? तो बस बहुत बढ़िया, आगे चलो और देख लो, नहीं बस हो गया, खत्म है, ठीक है। तो और ये भी देख सकते हो आप 157 जहाज है और नाव है और अब 62 विमान हो चुके हैं। तो जो भी हो, ठीक है दोस्तों, तो मैं ये समझ सकता हूं या मानता हूं कि आपने जो सुना वो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, कोई डाउट हो तो भी आप मुझे बता सकते हैं। आपने मुझे सुना देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद क्लास।